Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 by Truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपकी ज़िंदगी में सुनहरे अवसर क्या आना बाकी है जो अभी तक नहीं आया है। So definitely golden opportunities are coming towards you. क्या आपकी दहलीज पर ठीक है सुनहरा अवसर आने वाला है। सो, ये जो स्केच मैंने ड्रॉ किया है वो है गोल्ड फिश। गोल्ड फिश काफ़ी लकी माना जाता है, चाहे वो हमारे एशियन कल्चर में हो या यूरोपियन कल्चर में हो। गोल्ड फिश को माना जाता है the significance of abundance, wealth and good fortune in our life. ठीक है, सौभाग्य होते हैं इसको देखने से। When I went to Amritsar तो वहाँ पे मैंने देखा था रिवर में, ठीक है, वहाँ के सब लोग जो जो भी वहाँ पे आए थे, ठीक है, गुरुद्वारा में, तो वहाँ पे सब लोग जो स्नान के लिए वो उतर रहे थे, तो एंड डेफिनेटली सब लोग वो जो पानी था, ठीक है, वो उसको ले रहे थे एंड डेफिनेटली वहाँ पे जो था ना फिशेस एकदम सामने आ रहे थे, बहुत ही अच्छा लगा। तो गोल्ड फिश देखने से ही किस्मत जो है वो चमक जाता ही है। Okay, so let's see, let's find out. यहाँ पे मैंने एक फिर से न्यू क्यूब्स का इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है, वो आने वाला था, बहुत लेट आया है ये, तो चलो let's do it. Timeless है, कलेक्टिव है, for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें एंड Instagram में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my another channel. So let's get started. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनकी ज़िंदगी में क्या सुनहरा अवसर आ सकता है जो उनकी ज़िंदगी को कई हद तक बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन की तरफ लेके जाएगा। So universe and spirits, please guide me in the right direction. जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, अचानक आपकी ज़िंदगी में, ठीक है, खुशियों का जैसे मतलब सीरीज में आपको मिलता जाएगा, खुशियाँ, इवेंट्स जैसे होते जाएंगे एक के बाद एक, एक के बाद एक, ठीक है। So fortunate events are coming in your life, जो आप ऐसे समझोगे कि मैं बहुत ज़्यादा लकी इंसान हूँ कि मुझे इस तरह की घटनाओं के साथ, ठीक है, मेरा सामना हो रहा है। हो सकता है कि किसी का, देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे बहता हुआ पानी ड्रॉ किया था और यहाँ पे बहते हुए पानी में एक अचानक से बीचों बीच में एक कॉटेज जैसा यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, फिर इसके यहाँ से एक टर्टल या टॉर्टोइज निकल रहा है। सो धीरे से ही सही आपके जीवन में जो स्टेडी ग्रोथ होने वाला था, एक स्टेबिलिटी होने वाला था, वो होके रहेगा, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स कुछ लोगों के लिए आप देखोगे कि शादी के समय पे आपके माँ जो है, उनकी जो खानदान की जो परंपरा अनुसार जो होता है, ठीक है, वो अपने जो भी ऑर्नामेंट्स है, वो आपको देंगे ट्रेडिशनल वाइज ठीक है, आपकी शादी होगी, आपकी रोका, मेहंदी, संगीत लगभग इवेंट्स होते रहेंगे। दूसरा है अपने ससुराल पर अगर आप कदम रख रहे हैं तो वहाँ से भी आपको कई ज़्यादा सरप्राइजेस मिलने वाले हैं। Specially if you are a female तो तो बहुत ज़्यादा। मुझे यहाँ पे दिख रहा है after the wedding gets over पता नहीं क्यों एक सीरीज़ में मैंने आपको यही बताया था कि एक सीरीज़ में आप जा रहे हो उस देश में या उस शहर में या उस कंट्री में ऑफ कोर्स उस देश में जहाँ पे जनरली कॉटेजेस के जान लिए जाने जाते हैं। Even in our country also Goa is known for its cottage culture ठीक है? विला कल्चर उस तरह के, जिस तरह का होता है पोर्चुगीज कल्चर मेडिटेरेनियन कल्चर उस तरह से। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है उसी तरह से आप कोई आइलैंड या सी बीच में अपने जो है ना बहुत खुल के जी रहे हो नेचर के सामने जी रहे हो, ठीक है? All right so I do find कि आप अपने पर्सन के साथ बहुत ही केयर फ्री होके, ठीक है, घूम रहे हो जैसे कोई भी आपके जीवन में रोक टोक आएगा ही नहीं। All right so I can see that कुछ लोगों के लिए आप सोचोगे इसके रिवर्स जो मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि नहीं, मुझे अपने करियर में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करने चाहिए। शायद आप रिसेंट कुछ ट्रॉमा से निकल रहे होंगे और आपको लगेगा नहीं this is not the right time to invest my energy in love romance आपको लगेगा नहीं, अभी ज़रूरत नहीं है, अभी मुझे अपने लाइफ के लिए, अपने जीवन के लिए सोचना है, ठीक है, पैसा कमाना है, इंडिपेंडेंट वे में जीना है, ठीक है, किसी के ऊपर पैसों के लिए मोहताज नहीं होना है, ठीक है। इवन आप सोचोगे कि सोलो काम करें, मतलब टीम में नहीं, आप सोलो काम करना चाहोगे, may be will become like आप खुद ही कैटरिंग इंडस्ट्री, खुद ही जिस फील्ड में जनरली लगभग ज़ीरो इन्वेस्टमेंट होता है, बजट उतना ज़्यादा नहीं लगता है, ठीक है, आप खुद ही कुछ अपने ही घर में कुछ स्टार्ट कर रहे हो and you are distributing that, ठीक है, मार्केटिंग आप खुद कर रहे हो and I do believe in this. So मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है you can start like coaching centre, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट रिलेटेड हो, आर्ट्स, कॉमर्स, एनीथिंग, साइंस, आप खुद ही स्टार्ट कर रहे हो, प्रोजेक्टर में काम कर रहे हो, ठीक है, स्लाइड प्रेजेंटेशन दे रहे हो, स्टूडेंट्स को समझा रहे हो, उस तरह से मुझे पता नहीं क्यों याद आ रहा है कि इसी तरह से कुछ ऐसा लगभग हो सकता है।
सपोज़ आप मार्शल आर्ट्स में बहुत अच्छे हो, ठीक है? And definitely you are making them practice हो सकता है कि आपके सामने ही कोई ग्राउंड है स्पोर्ट्स ग्राउंड तो आप वहाँ पे जाके बहुत सारे स्टूडेंट्स को लेके जाके वहाँ पे सिखा रहे हो sports. So you are building your own reputation आप अपने रेपुटेशन को खुद बना रहे हो, ठीक है। Many of you are going to start some kind of performance arts class हो सकता है कि आप ड्रामा सिखा सकते हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे दिख रहा है इस तरह से कि आप बहुत ही ज़्यादा घुल मिल सकते हो लोगों के साथ, जो आप पहले इतना ज़्यादा इंट्रोवर्ट थे, शाई थे, ठीक है, इनर मतलब आप अपने ही दुनिया में हमेशा ही जिस तरह से खोए हुए रहते थे, उससे निकलकर हट के आप लोगों के साथ आप बातचीत कर रहे हो, इंटरेक्शन कर रहे हो, और उससे ना क्या होता है, जितना आप लोगों के साथ घुल मिल जाते हो ना, इन अ प्रोफेशनल वे बोलो, इन अ पर्सनल वे बोलो, ठीक है, आपका दिल जो है ना वो हल्का हो जाता है। आप पास्ट में जो चीज़ में स्टक थे, ठीक है, उस उसको तो आपने ऑलरेडी जैसा होता है ना कि एक कीला जैसे ठोक दिया, ठीक है, दीवार के अंदर, और वो उस कीले को निकालने में तकलीफ होता है, उसी तरह से आपको निकलने में अभी तकलीफ हो रहा है उस सिचुएशन से, लेकिन आप जल्द से जल्द वहाँ से रिकवर हो जाओगे। सो, सबसे ज़्यादा जो मानसिक, सबसे ज़्यादा हमारा बीमारी जो होता है वो शारीरिक से भी ज़्यादा मानसिक बीमारी हमारा सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है हमारे शरीर को लगभग। So you should take care of that कि ज़्यादा स्ट्रेस आप ना लें, किसी को अवॉइड करने के चक्कर में, आप उसको दिखाने के चक्कर में आप ज़्यादा से ज़्यादा काम कर रहे हो, लेट नाइट आप शिफ्ट कर रहे हो, so you should not do that, ठीक है। किसी को दिखाने के लिए नहीं, बट अपने लिए आप करो। ऑलराइट, और मुझे यहाँ पे पता नहीं क्यों ऐसा इंडिकेशन मिल रहा है कि आप ना किसी को दिखाने के लिए भी ऐसा किसी के साथ अननेसेसरी रिलेशनशिप में जा सकते हैं, तो उससे आप अपने आप को रोकने की कोशिश कीजिए। ऐसा नहीं करना, क्योंकि उस बंदा या उस बंदी को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, एज सिंपल एज that, ठीक है। मुझे यहाँ पे पता नहीं क्यों आइस माउंटेन्स दिखाई दे रहा है, पूरी तरह से बर्फ़ से ढका हुआ पहाड़ी इलाका मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। Maybe you are going to travel, और इस वीडियो को देखने के बाद शायद आपको उस वीडियोस दिखाई दे। I do feel like that. यहाँ पे मुझे दिख रहा है ये जो इंसान है लगभग कुछ कैरी कर रहे हैं, ठीक है, कुछ कैरी कर रहे हैं, लोड्स कैरी कर रहे हैं। हम्म, मुझे यहाँ पे ये भी महसूस हो रहा है कि आपका काम करने का तरीका देख के आपके बॉस हो सकता है कि आपके ऊपर और काम का लोड दे दे, लेकिन आप चिंता मत कीजिएगा, आपको कंपेंसेट किया जाएगा and they will pay to you. और हो सकता है कि आपका नाम जो है वो ऑलरेडी कुछ और प्रोजेक्ट के लिए आगे रखे and definitely that's a great opportunity, क्योंकि आपका एक प्रोजेक्ट शाइन होते हुए देखकर, ठीक है, वो और आपसे उम्मीद रखे कि आपके लिए सेकेंड प्रोजेक्ट आप ही हैंडल करोगे और आप ही उसको आगे लेके जाओगे। तो आपके सीनियर्स का आपके ऊपर बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव इम्पैक्ट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों के लिए स्टडीज़ के लिए मुझे यहाँ पे ये ज़रूर महसूस हो रहा है कि आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा विद द काउंसलिंग सेशंस। दूसरा है मॉक टेस्ट के लिए आपको जो भी ट्यूटर, जो भी प्रोफेसर, लेक्चरर जो भी है वो आपको प्रिपेयर कराएंगे। यहाँ पे मुझे हड्डी दिखाई दे रहा है, so you need to have certain calcium in your body, ठीक है। मुझे दिख रहा है आपके हड्डियों का प्रॉब्लम्स हो सकता है आने वाले समय में, सो केयरफुल रहिए। और दूसरा है दांतों का भी प्रॉब्लम्स हो सकता है, सो ईट सर्टेन फूड, ठीक है, जहाँ पे आपका, ठीक है, हड्डी वाला मजबूत वाला कुछ हो तो आप उसी खाने को लीजिए, ठीक है, दही, पनीर, इस तरह का खाना। And if you prefer non vegetarian diet, that is, that depends on you. Okay, किसी के साथ एक ऐसे gossip, there are two people here, I can see that they are gossiping about something, ठीक है। हो सकता है कि आप दोनों गॉसिप कर रहे हैं किसी के बारे में, या वो लोग गॉसिप कर रहे हैं आपके बारे में। I don't know what, but certain ways I can see कि दो लोग आपके बारे में बहुत ही ज़्यादा ग-, मतलब गॉसिप कर रहे हैं, मे बी आपके अगेंस्ट में भी कर सकते हैं, ठीक है। सो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, but they are doing it maybe in your family. यहाँ पे बी लेटर, यहाँ पे सी लेटर, यहाँ पे आई, यहाँ पे एच, यहाँ पे के, हम्म, किसी का यहाँ पे बेबी बॉय हुआ है शायद रिसेंट कुछ समय में, हो सकता है कि आपके पड़ोसी हो सकता है। Okay, I do find egg shell over here. हम्म, आज मैं कंटिन्यूअस मैंने बताया यहाँ पे, मतलब मेरे फ्लो जो निकल रहा था एकदम continuously. Somewhere, somewhere, somewhere in the world कोई तो है आपका इंतजार कर रहे हैं, एंड डेफिनेटली उनका जो है एक्शन आपके ज़िंदगी में बहुत असर करेगा। बिजनेस रिलेशनशिप आपका डेवलप होगा, ठीक है। जो लोग शायद आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते थे कि आप न्यू कमर हो, ठीक है, आप एकदम फ्रेशर हो, तो आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं था, बट उन लोगों का ट्रस्ट आपके ऊपर ज़रूर बढ़ेगा।
सो, उसके लिए वो लोग कोलैबोरेट कर सकते हैं वो लोग हो सकता है कि आपके साथ बिजनेस या कुछ इस तरह के फील्ड में आपको सहायता ज़रूर करें। कुछ लोग अपने मन चाहे डिपार्टमेंट्स को सिलेक्ट करेंगे। ओके सो मुझे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। Now let's come to the cubes यहाँ पे क्यूब्स से हम देख लेते हैं न्यू क्यूब्स से। अब देखो completely these are new cubes these are not the old cubes okay so यहाँ पे मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है पगड़ी और मूछे। हो सकता है some of you are from traditional मतलब आप इस फैमिली से बिलोंग करते हो जहाँ पे ट्रेडिशनली बहुत अच्छा पारंपरिक वे से बहुत ज़्यादा फेस्टिवल्स होते हैं। ये मुझे दिख रहा है मे बी और फ्रॉम राजस्थान और समवेयर एल्स जहाँ पे लोग पगड़ी भी पहनते हैं, मुझे भी maybe from the northern part of India या आप इस कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर हो या इन फ्यूचर आपको मिलने वाला है अवसर। Okay horse and no it's a unicorn wow so angels का आशीर्वाद आपके ऊपर है। आ, कल ही मैंने 1155 देखा था बहुत सारे एंजल नंबर्स मैं देख रही हूँ लेकिन ना मैं पोस्ट करना ना इतना टाइम नहीं मिल रहा है मुझे। सो 1155 maybe you are you can see 1331 maybe you can see 2002 ठीक है 21 12 इस तरह से आप देख सकते हैं। ये बच्चे मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे बेबी बॉय या कुछ है यहाँ पे देखो। Graduation post graduation diplomas you are going to complete यहाँ पे मीडिया हो सकता है। कोई मीडिया से जुड़े हुए काम आप कर सकते हैं इन फ्यूचर ओके अवसर देखो मिल रहा है। You are going you are flying upwards आप ऊपर की तरफ उड़ रहे हैं जा रहे हैं। शनि का असर आपकी ज़िंदगी में हो सकता है कि आप शनि का ढैया से गुजर रहे हैं या शनि का साढ़े साथी से गुजर रहे हैं। इस दौरान आपको थोड़ा सा स्ट्रगल्स मिलेगा बस शनि जी की प्रभाव जो है ठीक है हमेशा ही ऐसा नहीं होता कि खराब है डिले है बट छप्पर फाड़ के भी देते हैं। Okay so I do find a camel again camel और पगड़ी मुझे राजस्थान का ही इंडिकेशन दे रहा है strongly I don't know why maybe will go for a camel ride whatever be it is ठीक है whatever be it is maybe in the desert area हो सकता है कि आप घूमने के लिए जाओ।
India, okay, Bharatvarsh कोई भी स्टेट में, कोई भी सिटी में, कोई भी कंट्री में, सॉरी <laughs> कोई भी स्टेट में, सिटी में, रीजन में, ठीक है, आपका ट्रैवल हो सकता है। So you can explore different places जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। And due to your sexual union of course a divine child आपके लिए आ रहे हैं, ठीक है। इफ़ यू आर एक्सपेक्टिंग, तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ये चाइल्ड आपके भी तरक्की के लिए बहुत ही जिम्मेदार होगा, क्योंकि कुछ पेरेंट्स ऐसे भी मैंने देखा है कि उनके जब से बच्चे आए हैं उनकी ज़िंदगी में, तब से उनके ज़िंदगी बहुत ज़्यादा खुशी से भर गया है। उम्मीद रखते हैं कि ऐसे ही हो। तो यहाँ पे मैं रीडिंग को एंड कर रही हूँ। I hope you like it and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care of yourself.